प्रमन संग का आठ्वा गोल्डन नियम संग राजनीती में कभी नहीं जाएगा जैसे ही कोई व्यक्ति इस नियम के वारे में सुनता है या पढ़ता है खास तोर से वो जिसको बार बार ये बताया गया है कि राजनीती सभी तालों की मास्टर चाबी है और फिर उपर से बावा साब अम्बेटकर का नाम लिया जाता है तो आदमी आख बंद करके यकिन कर लेता है कि राजनीती सारे मास्टर यानि सारे दुखों की सारे अधिकार लेने की चावी है और अगर राजनीती नहीं है तो कुछ नहीं है तो वो सोचता है कि यह संग वाले तो राजनीती में कभी जाएंगे नहीं करेंगे क्या वो पूचता है कि करेंगे क्या आखिर जब राजनीती करोगे नहीं तो फिर फाइदा क्या संगा मतलब व्यक्ति की सोच को सिर्फ एक पॉइंट पे एक बिंदू पे लाके रोक दिया कुछ लोगों ने और वहां से राजनीती के लावा उनको कुछ दिखाई नहीं देता ये बात सही भी है और ये बात गलत भी है सबसे पहले ये समझें कि राजनीती का अर्थ क्या है राज माने होता है राजा राजा से संबंदित राज कुमार से संबंदित राज कुमारी से संबंदित राज महल से संबंदित राज दरवार से संबंदित ये जितने भी राज या राजा है पाली भासा में उनको रही बोला करते थे पर संस्काइद भासा में रही का राजा कर दिया राज कर दिया और नीती का मतलब है नीती सब्द बना है नियती से और नियती का मतलब होता है ले जाने वाला जो ले जाता है यानि ले जाये जाता है तो ले जाये जाता है मतलब किसी व्यक्ति को ले जाये जाता है जैसे कहीं आप जाते हैं और कोई आपका हाथ पकड़ गए आपको कहीं ले जाये तो उसको बोते हैं ले जाये जाता है नियती तो ले जाए जाता है मतलब कोई मार्ग है पहले से उस पे ले जाए जाता है उसको नियती बोलते हैं कहीं कोई बात होता है तो कहते हैं ये तो इसकी नियती है और कही बार बोलते हैं परी नियती है यानि कि पूरी तरह से नियतियस में कोई चेंज नहीं और अगर इसका ये प्रिजेंट टैंस है वर्तमान टैंस है ये वाक्य है अगर इसका हम पास्ट टैंस बनाएं यानि कि हो चुका है किया जा चुका है तो उसको बोलते हैं नीत नीत माने ले जाया गया हुआ यानि इसको ले जाया गया हुआ है जैसे किसी को कोई व्यक्ति अपने घर बुलाए और वहां से वो पड़ा उसकी घर जाए और पड़ा उसकी घर पहुंच जाए तो कहते हैं इसको वो बच्चा ले जाया गया है तो अगर यह लगा दें नीती तो वो नाउन बन जाता है यानि कि गाइड ले जाने वाला वो नीती हो गई तो नीती नीत और नीती यह सब्द नीती से बने हैं इसका मतलब हमें वो मार्ग या मार्ग पर पहुँचाने वाला गाइड या गाइड जो नीती है वो गाइड हो गया और जो गाइड्स हो गया और जो इसके अंदर नीत है वो गाइडड हो गया और जो नीती है वो गाइडेंस हो गया तो राजा की नीती यानि राज नीती यानि राजा हम को कहीं लेके जा रहा है इसको बोलते हैं राज नीती राजा के द्वारा हम कहीं जा रहे हैं इसको बोल को बोलते हैं राजनीती पर भारत में तो आज कल कोई राजा है नहीं इसलिए राजनीती सब्द यहां बेकार है यहां है लोक नीती और संग नीती भारत गड़राजे संग का संविधान संग की नीती या लोक सवाब में जो लोक रहते हैं लोक नीती दोनों की बात एक है यान उन लोगों को चुनते हैं तो लोग यानि संग खुद ही लेके जाते हैं तो संग नीती या लोग नीती या पुराने समय में इसको गड़ नीती बोते थे गड़ माने लोगों का समूँ यानि लोग जहां लेके जाएं जो तै करें तो सोचने वाली बात ये है कि प्राकर्टिक क्योंकि हम यहां बार बार बताते हैं कि सबसे पहले जो जीब थे या जो प्राकर्टिक चीज़ें थी उन्होंने इखटा होके अपनी सुरक्षा, अपना विकास और अपना सुख समझा और वो ऐसे जीब थे जिनके ना कान थे ना नाक थे एक कोशिके है दो कोशिके है बहु कोशिके है फिर बात में इंदियां बननी सुरू हुई, यानि सैंसिस बनने सुरू हुई, सुरू सुरू में सैंसिस नहीं थे जब सैंस बनी तो किसी की कान बने, किसी की नाक बनी, तु पहले एक आख बनी फिर एक आख से दो आख बनी यह सैंसिस बने हमारे और मन बना हमारा जो मन चलता है इसलिए मन उससे वो प्राणी है जिसके पास में छे के छे इंदिया होती हैं छे के छे सैंसिस होते हैं बहुत सारे जानवर ऐसे हैं जिनके पास में पांच इंदिया होती तो वो सारे एक इंदिया वाले या दो इंदिया वाले या चार इंदिया वाले या छे इंदिया वाले उनको पता था कि एकटे रहेंगे तो सुरक्षत रहेंगे तो जान बच जाए एकटे रहेंगे तो खाना मिल बाट के खालेंगे तो विकास होगा एकटे रहेंगे तो सु मक्रण में थे सकते हैं उनका कम्म्lication नहीं होता वो सिर्फ देखते हैं कि संग कहां जा रहा है तो सारी मश्णिय मुड़ जाती है आकास में जो सुखशषी है वह एक दिसाalen मुड़ जाते हैं जन्गल के तो उसको मगर मचि पकड़ लेता है सीर पकड़ लेता है, चीता खा जाते हैं उसको, वहा बड़े सारे मसाई मारा में बहुत सारे जीप, जंगल अबीवी वैसे के मैज़ैं, तो इसका मत्तर यह हो गया कि हम सुरू से संग नीती में, गण नीती में, लोग नीती में रहते थे राजा बहुत बाद में बने चंद्रकृत मौड़े के इत्यास में बताया जाता है कि उन्होंने पहली वार सेना बनाई और सेना रखी पेड़ सेना, यानि जो सेना का चलन हुआ है, रखने का, साधान मनुस्व को सेना बनाने का, सिपाई बनाने का जो चलन है, वो चंद्रकृत मौड़े से, मौरिया से आरम हुआ है, उससे पहले सेना नहीं होती थी, पेड़ सेना नहीं होती थी, आजकल तो हर देश से सेना राज नीती नहीं होती थी। तो ये बात तेह है कि सबसे पहली जो नीती है प्राकरतिक रूप से वो गणनीती या सांगिक नीती संगनीती या लोक नीती तिनों एकी बात है। इसको पब्लिक टैक्निक बोल सकते हैं या पब्लिक की जो एंत्रपलोजी के साथ से जो पब्लिक रूस बनाती है पब्लिक रूस बोल सकते हैं पब्लिक एड्मिट्रसन बोल सकते हैं तो यह जो संग नीती है लोक नीती है या जो गड़ नीती है यह राजा की नीती में कैसे इसका एक प्रॉसेस है इसका प्रॉसेस ये है कि जब हम गण नीती बनाते हैं या संग नीती बनाते हैं या लोपनी नीती बनाते हैं तो गण नीती में एक गण इसी बनाते हैं जिसको गणेस बोलते हैं गणेसी बोलते हैं जो गण इसी होता है इसी माने व्यग्यानिक जानक तो उसको हम बनाते हैं आज के समय आप कह सकते हैं गाओं का प्रधान तो गण इसी बनाते हैं गण का समू का जानने वाला जादा जानने वाला और दूसरा जो हम बनाते हैं वो बनाते हैं लोक सभा के अंदर लोक पती जो आज के समय संसद में बनता है तो सारे जितने भी संग है संग अपना कोई ना कोई संग का सभापती जो संग का संचरन करता है जो हमारी वहां संगती लगती है वो टेंपरेरी रूप से बनाता है पर्मानेंट नहीं होता तीनों ही सिस्टम में पर्मानेंट नहीं होता बस आवस्ता पड़ती है बना लेते हैं या कुछ समय के लिए बना लेते हैं पर जब वो पर्मानेंट नहीं होता और हम उसे टेंप्रेरी बनाते हैं तो वो काम करता है और पुराने समय में इमानदारी से काम करता होगा इतने करस्ण वरस्तों नहीं होंगे छोटा बोटा कोई करस्ण कर लेता होगा पार्शल्टी कर लेता होगा पर ठाक बनाएं तो वो उसका राइट बनना शरू हो जाता है उसका अधिकार आ जाता है जैसे कोई व्यक्ति कहीं जौंपड़ी डालके रहे और वो वहीं रहता रहे तो 20 साल तक अगर रहता है तो सकार भी कहती है अब यह जमीन तेरी होगी तेरा अधिकार हो गया क्योंकि तू सांगिक पेकरिया में टेंपरी रूप से सेवा देने आए लोगों ने का तुमने अच्छी सेवा दी तुम इस पर रहो कुछ समय तक उन्होंने सेवा की फिर उनका अधिकार बन गया क्योंकि जब वो वहां रहता है तो उसको कुछ मिलता है क्योंकि वो लोगों को कमांड क जाता है और जब उसके राग में आ जाता है तो फिर उसको छोड़ता नहीं है और छोड़ना चायता नहीं है फिर उसकी इक्छा जागरित हो जाती है तो वो वहीं बरे रहना चायता है बस यहीं से गड़नीती संगनीती और लोगनीती राजनीती में बदल गई और धीरे ध प्राकर्तिक है प्राकर्तिक नहीं है वो कुछ उन व्यक्तियों की इक्षा के ओपर है जो छोड़ना नहीं चायते जो अधिकार लोगों ने दिये जो संग ने दिये और फिर उन्होंने अपने परिवार को वारिस बना दिया फिर उनके परिवार को बना दिया और फिर लोगो उसको accept कर लिया, लोगों को पता ही नहीं कि इसको temporary बनाया गया था और यह permanent हो गया, फिर वो कहता है कि मेरे तो दादा के दादा के दादा के दादा के दादा राजशाही खांदान हो गया, प्राकरतिक रूप से किसी का राजशाही खांदान नहीं है, सारे बंदर थे, तो ब बंद्रों का कोई महल नहीं होता कोई राजदरवार नहीं होता बंद्रों का और जो बनमान उसे हैं उनका कौन सा सिपाई और कौन सी सेना होती है कौन सा राजदरवार है कौन सा वहां पर नटकरी डांस करती है कौन सी वहां अपसलाएं रह जाती है कौन सा वहां पर सजाएं होती हैं कुछ नहीं होता बंद्रों का हम बंद्रों से बने हुए पर जैसे चेतना आई और उन लोगों ने इसको अपना अधिकार बना लिया और उन्होंने इसको अधिकार को बना रहे चलाने के लिए सारे साम दाम दंड वे चल कपट के सारे सड़िंत किये कुछ लोगों न कि लोग जो चाहेंगे वो कहेंगे वो मरवा दिये गए या उनको जीर भिजवा दिया गए तो कि वो व्यक्ति छोड़ना नहीं चाहेता और वो ऐसे लोगों को शामिल कर लेता है जो लोग उसमें हो ये सभी दुनिया में चलता है सिस्टम आज भी चलता है आज भी जहां लो कि यानि कम्यूटी का मतलब ही संग होता है कम्यूटी जो कम्यूटी यानि के जो लोग रहते हैं उसको कम्यूटी बहुत है तो कम्यूटी वाले सिस्टम के कम्यूट जो सिस्टम उन्हों भी सम्विधान बदल लिए बड़े बड़े देसों ने बदल लिए क्योंकि कौन अ राजनीती जो लोकनीती थी वो राजनीती में कर्णवर्ट होती चली गई भारत के अंदर भी जो संब्लों की व्यवस्ता है वो गण परिशा के आधार पर थी उसको गण चलाया करते थे गण पती चलाया करते थे जो सांगिक व्यवस्ता थी वो सांगिक व्यवस्ता ज्याद होता था ये बात पुरी तर से तह है तो यहां जो सिस्टम चल रहा है जो अभी सिस्टम चल रहा है वो सिस्टम समण संग में नहीं था और भिकु संग में भी नहीं था भिकु संग के अंदर भी सांगिक प्रक्रिया होती थी वहां भी कोई राज तंत्र नहीं था भारत में ज जहां भी पब्लिक एडिमिस्टरस नहीं, जहां पब्लिक बोर्ट देती है या पब्लिक चुनती है, वो सारे सिस्टम सांगिक है, पर सांगिक सिस्टम पूरी तरह से सांगिक नहीं है, वो सांगिक सिस्टम खतम हो जाते हैं, जब लोकसवा के अंदर विप जारी होता है, और कहने पर वो डालना पड़ता है चाहे वो बात गलत है या वो बात सही है ये ठीक position राजनीती की है यानि राजा की नीती की है ये सांगिक ये समविधान की नीती नहीं है तो इसलिए सांगिक नीती को धीर धीरे करके राजनीती में लोग बदलते हैं, यह सारी दुनिया में होता है, और जब यह ज़्यादा चलती है, तो फिर दुआरा से सांगिक नीती आ जाती है, यह सरकल चलता रहता है, सांगिक नीती और राज नीती, सांगिक नीती, आप राज नीती को व्यक्तिकत नीती भी कह सकते हैं, होती रहती हैं चलती रहती हैं तो भारत में आज के समय सांगिक नीती है समिधान की नीती है संकी नीती है लोगों की नीती है पर समिधान की नीती को अगर आप बाउंड कर देंगे और व्यक्ति अपने हिसाब से अपनी वोट नहीं डाल सकता समिधान के अंदर तो वो राजनीती में बदल जाती है फिर वो सांगिक नीती नहीं रहती है इसलिए जिस दिन विप का नियम आया कि आपको पार्टी की इक्षानुसार वोट देना पड़ेगा लोकसवा के अंदर फिर उसकी आजादी खतम यानि कि जिसको हमने चुनके भेजा वो व्यक्ति अपनी एक्षा से अपने विवेक से डिशन नहीं लेगा वो अपने जो उसका एक व्यक्ति है जो उसका राजा है जो उसकी गुरुप का राजा है उसके कहने से जो वो डिसाइड करेंगे एक आदमी या चार आदमी वही सबको करना पड़ेगा. तो संग राजनीती में नहीं जाते क्योंकि पहले भी संग राजनीती में नहीं गए और अभी में नहीं जाते क्योंकि वो राजा हैं ही नहीं जब राजा हैं ही नहीं तो राजनीती में नहीं जाते पर सारे संग लोकनीती में जाते हैं संगनीती में जाते हैं गड़नीती में जाते हैं तरसल यह आठमा जो नियम है हमारा एगजेक्ट जो है वो यह है कि संग हमेसा गड़नीती में जाएगा संग हमेसा लोकनीती में जाएगा संग हमेसा सांगिक नीती में जाएगा यह सेंटेंस है पर इसको जो पास किया और जब यह प्रजेंट किया तो इसको ऐसा कहा गया कि संग कभी राजा की नीती में नहीं जाएगा यानि राज नीती में या वेक्टी की नीती में नहीं जाएगा ऐसा कहा गया, क्योंकि दो ही तरह की नीतिया होती है, या तो एक व्यक्ति हमें ले जाए, जिसको राजा बोलते हैं, या राजा ना भी बोले तो एक व्यक्ति हो गया, वो हमको ले जाए, गाइड़िट करे, या पूरा संग डिशाइड करे, और वो जहां हमको लेके जाता है पूरे संग को वहाँ जाएं, तो हम हमेसा संग के साथ जाएंगे, संग की नीती में जाएंगे, पर चुमकि राजनीती का प्रचलन जादा है और राजनीती हमारे समाज और हमारे पूरे भाध के अंदर जादा सब्द प्रचलित है, लोक नीती, संगिक नीती या गण नीती ये प्रचलत नहीं है इसलिए यहां राजनीती में संग कभी नहीं जाएगा ऐसा कहा गया हूँ तो राजनीती में क्यों नहीं जाएगा राजनीती में इसलिए नहीं जाएगा क्योंकि जो पॉलिटिक्स है अब मैं इसको पॉलिटिक्स बोलूँगा क्यों राजनीती है नही विचार धारा नहीं काम करनी है नहीं विचार धारा पर आपको कोई पालन होगा नहीं उस पर कोई काम करना है ideology से politics का कोई लियनदर नहीं है poly माने होता है बहुत सारे यानि बहु, many और tricks माने होता है नीती यानि कि आप कौन सी tricks अपनाओगे कॉंसे टिक्स करोगे सास्त्र हो गया एक पर ऐसे तो वहाँ पॉली यानि बहुत साई लोग आपको पकड़ने पड़ते हैं पर हमारा नियम तो है केबल समण तो अगर हम राजनीती में जाते हैं संग अगर राजनीती में जाता है तो फिर उसको समण के अलावा वंडों के प पर संगों के अडिलर ये होती है कि कुछ भी हो जाए पर जिन लोगों के भले के लिए संग बना है उनसे आगे वो कहीं नहीं जाएगा तो हमारा नियम है केबल समण इसलिए हम नहीं जा सकते राजनीती के अंदर बहुत जूट जूट बोला जाता है बहुत जूटे देश है कि जीतना है पर संग कभी जूट नहीं बोलते हैं संग जो कहते हैं वो करते हैं संग तथागत होते हैं संगों की मर्यादा होती है उनका गौरव होता है उनका गारव होता है तो संग अगर राजनीती में जाएगा तो 50 जूट बोलेगा तो संग खतम हो जाएगा र दूसरे खैदे भी जाएंगे, तो वहाँ पैसे का बहुत लेंदिन होता है, पर संगों के अंदर तो पैसे का लेंदिन होता ही नहीं, इसलिए संग राजनीती में नहीं जा सकते, राजनीती के अंदर आप कुछ लोगों का भला करोगे, कुछ लोगों का बुरा करोगे, क्यो यहां एक विचार के लोग होते हैं और सबका यहां सारे के सारे दोस्ती के उपर रहते हैं राजनीती के अंदर परिवार परिवार को मारता है काटता है एक ही परिवार में चार चार राजनीती की पार्टियों के लोग रहते हैं एक दूसरे के दूस्पन होते हैं पर संगों क तो संग का राजनीती से पूरा पूरा लेंदर है। संग जो होते हैं वो ऑक्टोपस होते हैं, आठ भुजाओं वाले होते हैं, आठों दिसाओं में उन की पहुंच होती है और आठों दिसाओं का ध्यान रखते हैं। चाहे वो आर्थिक है, चाहे सामाजिक है, चाहे बल है, पोर्स है, चाहे वो धमिक है, कैसी भी व्यवस्ता है, चाहे वो राजनितिक है, किसी भी है, चाहे ब्यापारिक है, कोई भी व्यवस्ता है, वो सबका ध्यान नगते हैं, क्योंकि सभी व्यवस्ताओं में समण होते हैं तो संग हमेसा ये चाहता है कि राजनिती में समण सारे जाएं, वो राजनिती में इस तरह से जाएं कि पक्ष में भी सारे समण बैठें, विपक्ष में भी सारे समण हों, उनमें तर्क हो या वितर्क हो पर समण समण से करें, उसकी जो एग्जिकुटिव बॉड़ी हो उसमें सारे समर्ण होने चाहिए उनकी जो जुडिसरी है उसमें सारे समर्ण होने चाहिए सारा सिस्टम में सारे सिस्टम के इंदस समर्ण होने चाहिए क्योंकि उनकी संख्या 120 करूड 85% से जद़ा है और 85% तो बहुमत होता है पहुमत से। बहुत जदा होता है 35% जदा होता है डबल होता है बहुमत का। तू अगर राज़िती में जाएं और राज़िती जाके सम्मे ना चाएं, तो ऐसे समणका राजनिती में जाने का फाइदा नहीं। पर ये समण कैसे होगा, 50% लोग तो टुकडों में तूटे हुए हैं, 50% लोगों ने तो हजारों राजनितिक पार्टी बना रखी हैं, पिचासी परसेंट लोग तो किसी को कुछ समझते नहीं राजनितिक पार्टियों में और वो अपने प्रति दुन्दी से लड़ते नहीं वो आपस में लड़ते हैं उनका वोट कहा जाता है उनका सपूर्ड कहा जाता है उनका नोट कहा जाता है किसी को पता है नहीं किसी को ब जवाब देंगे, वो तो लोगों से जवाब लेते हैं, लोग क्या जवाब देंगे, जो कोई उनसे कुछ पोस्ता है, उसको हटा देते हैं, जो कोई उनसे पैसे का हिसाब मांगे, उसको भगा देते हैं, जो कोई ये कहे कि तुमने जो पॉलिशी बनाई है, चुना आप जीत तरह या गण तरह या लोकों की तरह वेवार नहीं करती वो उनके अनदर ताना शाही कुट कुट के भरी हुई है सारी राजनिती पाट़्ियों को ये हाल है जो सम्हellों की ये सारी और वो किसी की सकल देखने को तियार नहीं है चाहे वो बरवाद हो जाए चाहे वो हमें बरवाद करते हैं इससे उन्हें कोई लिजा अंदर नहीं है क्या होता है राजनिती के अंदर पहले जो लोग जाते थे राजनिती के अंदर वो जाते थे कि हम जाएंगे तो अपने लोगों की बात रखेंगे वहाँ पे हम उनका नित्वत करेंगे, पढ़के जाएंगे, बहाँ संसद में जाते हैं, विधान सवा में जाते हैं, जो बहुमत में होते हैं, बहुत संका क्यों होते हैं, वो नियम बनाते हैं, नियम बदलते हैं, नियम खतम करते हैं, यानि नियमों को ठीक करना, नियमों को खतम करना नियमों को बदलना नियमों को बनाना और नियमों को लागू करना नियमों को चलाना और उनकी देखवाल करना ये काम उन लोगों के हैं जो पक्स में बैठे रहे थे और विपक्स में जो लोग बहुमत में कम रह जाते हैं उसको विपक्स बोलते हैं उसके अधिकार यह हैं कि जो नियम बन रहे हैं या नियम नहीं चल रहे हैं उन पर वो तर्क वितर करे और वहां दर्ज करवाए कि तुमने यह कहा था यह ठीक नहीं है यह नियम ऐसा नहीं है वैसा नहीं है अपनी सला दे माने तो ठीक ना माने तो वहाँ विरोध दर्ज करे और उसके लिए फिर जुडिस्री भी होती है जो वहाँ कानून को प्रटेक्ट करती है समविधान को प्रटेक्ट करने का काम होता है तो खाली अगर वहाँ पे डिफिट वो जाती है तो वहाँ जा सकते है पर आजकल लोग नियम बनाने नहीं जाते, कानून बनाने नहीं जाते, अब संसत्य अविधात समाई चलती नहीं है, वहाँ healthy discussion नहीं होता है, वहाँ काम रुख जाता है, अब वहाँ जो आते हैं, जो पूरे खबरे आती हैं, उन खबरों के इसाब से जो समयधाने की प्रिक्रिया थी है वो प्रिक्रिया पूरी तरह से नहीं चल रही है वो रुक जाती है संसत का समय बेका जाता है लोग अपने अपने मैं मेरा मैं मेरा और अपने स्वार्थों में लिप्टे रहते हैं उन्हें ये नहीं एसास होता कि ह हमने कितने नियम बनाए कौन से नियम अच्छे हैं कौन से नियम लाग हुए नहीं हुए वहाँ वही नियम बनते हैं जो कुछ लोगों को पसंद हैं बागी वो देश को पसंद हो या ना हो उसके बाद फिर लोग उसको प्रोटेस्ट करते हैं जैसे किसानों ने तो आजकल का जो सिस्टम है राजिती का वो गरवड़ा गया है अभी वो सिस्टम ठीकते से चलनी रहा है ये बात संग को पता है पर संग की अभी ऐसी हैशित रही है कि वो अपनी राजिती को कह सके कि वोट देंगे जब इखटे होके आओगे तब नोट देंगे जब इखटे होके आओगे तब, सपोर्ट देंगे जब इखटे होके आओगे तब, कोई व्यक्ति अपनी राजनितिक पार्टी से पूछता भी नहीं, तुम्हार क्यों गए, साल दर साल दर साल, सारे चुनावों में हारते हैं, पर अकल नहीं आती, और कुछ अकल आती है, तो लोग नई पार्टी उबरा लेते हैं, क्या कहते हैं, यह पार्टी बेकार है, अब हम खोलेंगे, वो पुरानी पार्टी पर क्या हुआ, इस पर कोई ही बात करता, नई पार्टी खोल लेते हैं, और लोग पूछते भी नहीं, लोग जानते भी नहीं, कभी 70 साल में तुम जितने MPA MLA नहीं बने अगर तुम इखटे हो जाते तो तुम 100% बन जाते 100% रिजर वेशन की जोतनी पड़ती तुम रिजर वेशन देते पर कौन समझाए कौन कहे उनसे क्योंकि उनके स्वार्थ हैं कोई भी राजनितिक पार्टी किसी के अधिन नहीं है किसी भी व्यक्तिक अधिन नहीं है राजनितिक पार्टी के जो लोग जो आका होते हैं उनकी जिवल्स होती है अगर आपने कुछ कहा तो वो सीधे सीधे आप गडु विरोधी पार्टी का बोलते हैं आपने उंसे कुछ कुछ पूछ लिया तो सीधे विरोधी पार्टी का नाम नाम लेंगे कि आप मून ही खोलोगे चुप हो जाओगे चाहा उनके अंदर के लोग हो या बाहर के हो और हिसाब किताब तो वो किसी को देते नहीं कितने पैसे आए कितने गए वो पार्टी के पैसे से खुब मौच करते हैं जहाज में आते हैं हेलिकॉप्टर में घूमते हैं अपने को पढ़ाते हैं अपने बच Junior को लिखाते हैं अपने बचो का भष्षे बनाते हैं चान से चलते हैं कोई उन से पूछे कि अपने परसनल मैं खरचबर पर कोई पूसता नहीं. पर संग पूसता है. संग का दूसा नियम है, चंदा देंगे ना लेंगे, बलकरी चंदे का हिसाब भी लेते हैं हम तो. संग के नियम है कि यहां सारी जानकारी आनी चाहिए. इसलिए संग में राजनितिक पार्टियां नहीं आना चाहती, क्योंकि संग लोगों के द्वारा है, लोगों का है, और लोगों के लिए हैं, पर राजनितिक पार्टिय लोगों के द्वारा नहीं है, ना लोगों के लिए हैं, ना लोगों की हैं, राजनितिक पार्टियां जितनी भी होती हैं, वो बाईदामी, फौरदामी, आप किसी भी राजनितिक पार्टी को उठालो, वो कभी लोगों की इक्षा से नहीं बनती, तो राजनितिक लोगों से अगर कभी आप पूछोगे, कि भाई आप अलग-अलग रहते हो, तो कैसे जीतोगे, तो दो-तीन बाईदिक आपको सुनाता हूँ, एक राजनितिक पार्टी है, वामसेफ ने बनाई, नाम नहीं लेता, बुरा लगेगा उनको, वैसे हमें को डर भी नहीं है, तो मैंने उनसे कहा कि भाई, कोई हम तो बहुत सालों से काम कर रहेगे, खटे हो जाओ, तो मैंने उनसे कहा कि भाई, आप एक साथ राजनितिक पार्टी बना लेते, तो ज्यादा अच्छा होता है, हर बार पैसा खच होता है, लोग टूपते हैं, मायुस हुजाते हैं, लो सुव स्टन्त होती है हरे अदमी की हम अ 10th मिट ना इससे क्या मतलब है वोटर आजाद है वोटर जिसको देंना चाहिए है किम्सक्राइज यह कह रहे हैं कि 100 पार्टिगनाना हजार को कि चुने जुम्म्हठारी एक है कि ऑ आप वोटर को बंधुवा नहीं बना सकते, आप बांध नहीं सकते, वो आजाद है, बावा साब होते तो क्या कहते, मुझे पता नहीं, पर इतनी सी बात उनको सौझ में नहीं आए, कि अगर एक ही पार्टी होती और तुम भी उसी पार्टी में होते, तो वोटर वहीं वोट देता जहां एक पार्टी होती है और वो मजबूत होती सब के काम हो जाते तो बोटर को तो अपना काम चाहिए उससे कौन सवाव विधान सवाव में या लोग सवाव बैठना है दूसरे व्यक्ति से मैंने कहा वो भी राजिंतिक पार्टी उसने खोल दी वो साब का सिराम जी क चेला यह सारी चेले साब का सिराम जी के हैं मैंने उसको भी कहा कि भाई आप इतनी महत करते हो सारी बात है अगर एक साथ एक खट्रे होके एक राजिंतिक पार्टी बना लेते तो सबका फ़ला हो जाता यह लगग होता है तो वो क्या कहते हैं तर्क होता है सब के पास तीन वमर्ण जब वो सेंक्डो राजनितिक पार्टियां बना सकता है तो क्या पिचासी परसेंट लोग हजारों पार्टी नहीं बना सकते हैं मैंने का गरू जी लाखों बना सकते हैं बनाओ भाई अगर हजारों पार्टी बनाके और लाखों पार्टी बनाके तुमारा भला हो स कि अरे भाई वो तीन पर्सेंट लोगों की जो पार्टियां हैं वो दिखावे की हैं वो सब इखटी हो जाती है पर मुझे ये बताओगे वो तीन पर्सेंट लोगों की पार्टियां जीत के सत्ता में कैसे आ जाती है और तुमारी हजारों पार्टियां बिखरके सत्ता से माना मौझूद है पर इस बात को समझने को त्यार नहीं है कि अगर समणों की एक पार्टी होगी एक राजनी की पार्टी होगी तो चाहे बोट मांगो या ना मांगो चाहे पैसा पास हो या ना हो कुछ ना हो लोग अपने आपी जिता देंगे ये बात किसी को समझ में नहीं गुद्ध कभी राजा की दरवार में नहीं गए राजा की नीती पर नहीं चले राजा की कोई नीती उन्होंने नहीं मानी उनकी नीती बिलकुल अलग होती थी जब वो साके कड़ परिशत में थे साके संग में थे तब भी राजा की नीती नहीं चलती थी जब उन्हें भिक संविधान के अंदर भी जो राजे और महाराजे थे, जो सल्तने थे थी, आपको याद होगा कि भारत में संविधान से पहले सैंक्रो सल्तने थी, सैंक्रो टरह के राजा थे, हर तरह का आइटम तरह राजा हैं मिलता था, पर जब सांगिक रचना हुई और संग की सक्टिय फाइदा होता इसलिए हमको बोलना चाहिए कि दो तरग नीती होती है एक होती है संग की नीती जिससे संग चलता है और एक होती है राजा की नीती जिससे राजा चलाता है यहां लोग लोगों को चलाते हैं लोगों के द्वारा चलाते हैं वहां सिर्फ अकेला एक राजा होता जो उसकी मर्जी, जिसको चाहे उसको बाश्चा बना दे, जिसको चाहे उसको सजा दे दे, जिसका चाहे उसका मकान बनवा दे, जिसका चाहे जिसका मकान तुलवा दे, जिसको चाहे वो एंकाउंटर करा दे, जिसको चाहे वो जीवन जान दे दे, जिसको चाहे तो करणों अ राजनीती में नहीं जाते, ना पहले गए ना अब गए, भारत में और दुनिया में जितने भी संग हैं, वो कभी राजनीती मिने गए, जिनका बुलकुछ सिद्धान देक्टों कि राजनीती की जो एज है, बहुत कम है, राजनीती टेंपरेरी होती है, राजनीती में जो सक् भी हार नहीं होती, संग में हमीसा जीती-जीत होगी, क्योंकि संग लडता नहीं है। लडोगे तो हारोगे भी और जीतोगे भी, पर जुडोगे तो कभी नहीं हार सकते हैं, क्योंकि जुडे हुए हमेसा जीतते हैं, संग जोडता है, संग लडता नहीं है, कोई हमसे कहें कि संग लडेगा, संग को वहां लडता संग नहीं लडता भाई कभी, संग तो जोडता है संग के जीतने की गारंटी 200% है और राजनीती के जीतने की हारने की गारंटी 50-40% है क्योंकि 50% में आप हारोगे भी और 50% में जीतोगे भी इसलिए संग कभी राजनीती में जाते क्योंकि उनको हारना नहीं है क्योंकि संग बहुत बड़ी चीज होती है संग रोज राजनीती पैदा कर सकता है अलग अलग रोज पार्टियों को पैदा कर सकता, जिसके पीछे संघ खढ़ा होता है राजनीती वहां से आरम्भ होती है और जिसके पीछे संघ नहीं होता, वो कितनी राजनीती कल्ये को उसकी बहुत temporary होती है, 10 साल, 5 साल, 20 साल 30 साल बाज से जादा नहीं, उसके बाद उसकी खतम जाती है, फिर ने लोग आते हैं बिना संग के, फिर पार्टी बनाते हैं, फिर वो खतम जाते हैं, अभी ने बच्चे आए हैं, लड़के आए हैं, उन्हें कुछ नहीं पता, पार्टी बना ली, वो चल नहीं पाएगी, क् आपको कोई नहीं रुखता क्योंकि संग के निर्ने संग ही करता है संग ही सबोपरी है संग जैसा चाहे वैसा कर सकता है संग को कोई दिक्कत नहीं होती है मेरे अगर किसी इस वक्त वैसे अगर किसी को कोई परिशानी हुई हो या किसी को अच्छा ना लगा हो तो संग मुझे माफ करे, संग मुझे माफ करे, संग मुझे माफ करे, संगहन नमामी, संगहन नमामी, जय भी हुखोब रखाए.